मुकदमा अगर वे इसे खो देते हैं। अपना पैसा तब तक रोकें जब तक कि वे आपको पूरी तरह से संतुष्ट न कर दें। यदि आपको सामग्री खरीदने के लिए पैसे की आवश्यकता के बारे में पुराना गीत और नृत्य मिलता है तो पता करें कि क्या आवश्यक है और इसे स्वयं खरीदें। अब जब आप जानते हैं कि यह देखना कितना महत्वपूर्ण है कि पैसा किसके पास है तो मुझे यह जोड़ना होगा कि अंगूठे के इस सरल नियम को लागू करना कभी-कभी कठिन हो सकता है। हो सकता है कि ऐसा करते समय आपको यह एहसास भी न हो कि आप पैसे छोड़ रहे हैं और साथ ही स्थिति पर नियंत्रण कर रहे हैं। और लगभग हर बार जब मैं किसी महिला से कॉल की उम्मीद करता था और फोन का जवाब देता था तो कोई मुझसे किसी डबल पाइल शेग रग या किसी चीज पर एक कीमत उद्धृत करने के लिए कहता था। अपने पैसे के रिसाव को कैसे रोकें? शायद आपके वित्तीय उत्तोलन का सबसे आम रिसाव तब होता है जब आप दूसरे व्यक्ति को एक बिल चलाने देते हैं जिस पर आपका नियंत्रण नहीं है, फिर भी उसके लिए जिम्मेदार हैं। एक पुरानी चीनी कहावत है, उस्त्रा तीक्ष्ण सटीकता के साथ। यदि आप किसी व्यक्ति का दुश्मन बनाना चाहते हैं तो उसे कुछ पैसे उधार दें। इसके बजाय अपने ऋण को उन लोगों तक सीमित रखें जिन्हें आप दोस्त के रूप में नहीं चाहते हैं, क्योंकि आप शर्त लगा सकते हैं कि जब तक आप चुकाए जाएँगे तब तक वे आपके लिए टिंका की परवाह नहीं करेंगे। जिस क्षण आप किसी व्यक्ति को काफी बड़ी राशि उधार देते हैं, वह आपको धन्यवाद देने के पर्याप्त तरीके नहीं जानता है। आखिरकार उसे अब पैसे से कुछ नहीं मिल रहा है। जब आपने उससे एक बार पैसे मांगे तो 103 या दो बार शून्य कैसे लिया जाए? आप आगे बढ़ सकते हैं और अपनी दोस्ती को अतीत के अवशेष के रूप में लिख सकते हैं। सिर्फ एक उदाहरण के रूप में, एक निगम में मेरे कार्यालय के साथ ही जहां मैंने काम किया, ने एक साथी कर्मचारी को उसकी मां के अंतिम संस्कार की यात्रा के लिए डॉलर का भुगतान किया। हालांकि अंतिम संस्कार आया और चला गया और कई भुगतान दिन बीत गए, लेकिन बेटे ने अभी भी 104 को 100 डॉलर चुकाने की पेशकश नहीं की। ये एपिसोड एक सरल संदेश देते हैं। जब तक आप कुछ डॉलर से अधिक के लोगों के साथ बदसूरत होने का आनंद नहीं लेते हैं।
और फिर भी अपने पैसे को बहुत समय तक वापस करने में असफल होते हैं। केवल ऋण ही आप आराम से उपहार के रूप में लिख सकते हैं। यदि आपका देनदार नहीं करता है, आपको स्वेच्छा से वापस भुगतान नहीं करना चाहिए। स्पष्ट रूप से, यदि आप कभी भी अपना पैसा फिर से देखना चाहते हैं तो आपको अच्छी शर्तों पर बने रहना होगा। How to avoid being taken. 105 The man. मायोइड शराबी दोस्त हार्डी ने मुझे कुछ टर्न डाउन लाइनों के साथ प्रेरित किया, जिसने उसे 25 वर्षों में चोरों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खराब ऋण पर एक पैसा भी खोने से रोक दिया। बस अपने आदमी को आँखों में देखो और कहो, मैं नहीं बीस डॉलर नहीं है। यदि आप एक पुराने उधारकर्ता से हर समय ऋण के लिए परेशान हैं, तो हार्डी के पसंदीदा भूखंडों में से एक को आजमाएँ। और चूँकि लोग अपने दुश्मनों को पैसा नहीं देते हैं, इसलिए इन अवैतनिक ऋणों के बीच होना चाहिए था दोस्तों। यह सतह पर कठोर लग सकता है, लेकिन यह एकमात्र तरीका है जिससे आप अपने और कर्जदार के बीच की दोस्ती को बचा सकते हैं। साथ ही वो कुछ असंबंधित असहमति के दौरान ऋण को एक अनकहे सौदेबाजी उपकरण के रूप में उपयोग नहीं कर सकता है। यदि आप चिंतित हैं अपनी दोस्ती के बारे में, कल्पना करने की कोशिश करें कि दोस्ती कितनी जल्दी गायब हो जाती है जब आप उसे पैसे के लिए धिक्कारते हैं। इसके अलावा, अगर आपके दोस्त को वास्तव में पैसे की जरूरत है और आपको वापस भुगतान करने की योजना है, तो उसे इस स्थिति में बहुत ज्यादा नहीं झुकना चाहिए। गड्ढों का वर्णन करने वाला आधा अध्याय पढ़ने के बाद दोस्तों को पैसे उधार देने के मामले में आप शायद आगे बढ़ेंगे और इसे अपने पहले अवसर पर वैसे भी करेंगे। यदि आपका चेक किसी और के हाथ में चला जाता है और वो इसे भुनाने में सफल हो जाता है, तो आप भाग्य से बाहर हैं। अध्याय एक्स, युक्ति नौ, किसी व्यक्ति की सोच में हेरफेर करना यह जाने कि आप किसका मन बदल सकते हैं और कब चुप रहना बेहतर है। आखिरकार लोगों को उनकी इच्छा के विरुद्ध हेरफेर करने की असली कुंजी यह जानना है कि आप किसके मन को बदल सकते हैं और किसका नहीं। दोस्ती और सम्मान महत्वपूर्ण नहीं है। जब किसी व्यक्ति की सोच में हेरफेर करने की बात आती है तो वे सब कुछ होते हैं। उदाहरण के लिए, मनोदशा में नहीं, माइग्रेन, बस यही आपकी रुचि है, आदि। विज्ञापन मत ली। दूसरी ओर, क्लार्क गेबल स्क्रिप्ट से आपको दिन का समय नहीं मिलेगा यदि वो आपको पसंद नहीं करती है।
मुझे इस तरह से कोई पैसा कमाने की उम्मीद नहीं थी, लेकिन यह आसान था, जैसा कि आप कल्पना कर सकते हैं। मैंने एक व्यक्ति की सोच 115 कारों में हेर फेर करने पर बिक्री की पीछे देना छोड़ दिया। मैंने सिर्फ़ लोगों से दोस्ती की, मानव स्वभाव को अपने पक्ष में रखा और सहयोग से उन्हें एक कार बेच दी। कहने की ज़रूरत नहीं है। मैंने कुछ और महीनों में कारों को बेचने का फैसला किया और मैंने पैसे का ढेर जमा कर लिया। यदि आप अंगूठे के इस नियम से चिपके रहते हैं तो केवल वे लोग ही हैं जो आपको उनकी इच्छा के विरुद्ध हेरफेर करने का प्रयास करेंगे, जो पहले से ही आपको पसंद करते हैं। यदि आपने पहले खुद को बेचकर अपने हेरफेर को नहीं खोला है तो हेरफेर के आपके प्रयास निन्यानवे प्रतिशत विफल हो जाएँगे। मैं सोलह, सिर्फ़ इसलिए कि मैं कहता हूँ, पहले खुद को बेचो या लोगों को अपने जैसा बनाओ और तुम्हारा सम्मान करो, यह मत समझो कि तुम्हारे हाथ की एक लहर इसे पूरा करेगी। अंत में, भले ही आपने अपने आप को अपने हेरफेर के लिए प्यार किया हो, फिर भी आप हवा में सावधानी नहीं फेंक सकते। यह कितना भी आकर्षक क्यों न हो, उसके कानों को न जलाएँ कि वो कितना गलत है, सिर्फ़ इसलिए कि वो आपको पसंद करता है। हालाँकि इस सेटअप ने मुझे कोई रोमांटिक साइडलाइन प्रदान नहीं की, लेकिन इसने मुझे निश्चित रूप से बातचीत की एक उत्तेजक पंक्ति के साथ आशीर्वाद दिया। मैंने महसूस किया कि लगभग सभी तर्क दोनों पक्षों, व्यक्तित्वों को शामिल करते हुए समाप्त हो जाते हैं, और यह कि देर सबेर एक व्यक्ति हमेशा दूसरे का अपमान करता है। यदि आप महिलाओं के अधिकारों के कोण को उठाए बिना अपने न्यायपूर्ण रेगिस्तान प्राप्त कर सकते हैं, तो आप बेहतर हैं। इन पंक्तियों के साथ अंतिम अध्याय ने उस व्यक्ति के दिमाग को बदलने की कोशिश करने की व्यर्थता को समझाया जो आपको पसंद नहीं करता है। चूँकि आप जिन लोगों के साथ व्यवहार करते हैं उनमें से कई आपको पसंद नहीं करेंगे। अंगूठे का नियम मुझे आपको इन लोगों के साथ किसी भी तर्क से बचाना चाहिए। इसमें कहा गया है, सोते हुए कुत्तों और लुभावने तर्क को झूठ बोलने दें, अगर वे आपके महत्वपूर्ण हितों को प्रभावित नहीं करते हैं, केवल उन मुद्दों पर जो आपको पसंद करते हैं।
नियम आई से असहमत होकर केवल आपके महत्वपूर्ण हितों को प्रभावित करते हैं। उद्धरण चिन्ह। नियम दो, आप केवल शेष लड़ाई लड़ते हैं। यदि आपका प्रतिद्वंद्वी किसी असहमति पर आपको नाराज़ और परेशान नहीं कर सकता है तो यह आपके लिए एक जीत के समान है। जब तक आप कोशिश नहीं करेंगे, तब तक आप कभी नहीं जान पाएँगे कि इन दोहरे नियमों के अनुसार अपनी असहमति को चुनकर आप कितनी मानसिक पीड़ा को दरकिनार कर सकते हैं। लेकिन अनार्ग्यू इसके विपरीत काम करता है। एक पूर्व विरोधी एक दोस्त की तरह काम करना शुरू कर देता है, जो आपको अपना रास्ता देने के लिए तैयार है और अपने तर्कों को जीतें। 123 फीट स्वीकार करते हैं कि वो गलत था। हो सकता है कि यह सिर्फ़ आपकी कल्पना हो, लेकिन आप कसम खा सकते हैं कि आप दोनों के बीच चिंगारी उड़ रही है। क्लाइंट हैरी रॉक, एक स्वनिर्मित करोड़पति, रॉक मेटल बिल्डिंग्स इंक का मालिक है और उसकी अध्यक्षता करता है। इस्तीफा देने से पहले आपके पूर्ववर्ती ने एक जाने माने पूर्व ह्यू अधिकारी को तीन डॉलर मिलियन के टीवी में आपके क्लाइंट की धातु की इमारतों का समर्थन करने के लिए राजी किया था। विज्ञापन अभियान वर्तमान में योजना बनाई जा रही है। इस असहमति पर एक प्रमुख ग्राहक को खोने की संभावना से चिंतित आपके नए बॉस ने आपको बिना खाता खोले मिस्टर रॉक के दिमाग को बदलने के लिए कहा है। आप बाद में अफवाहें सुनते हैं कि आपके बॉस ने रॉक के साथ कदम को मंजूरी दिए बिना विज्ञापनों के लिए पूर्व सरकारी आधिकारिक दस हज़ार डॉलर एजेंसी के पैसे को आगे बढ़ाकर गलती की है। आए, दोस्त बनने की कोशिश करो। अध्याय एक्स ने ज़ोर दिया कि आप इस पहले महत्वपूर्ण चरण में अपने 128 जोड़ तोड़ करते हैं या तोड़ते हैं, इसलिए मैं इसे यहाँ विस्तार से नहीं बताऊँगा। यदि आपने अपनी खदान से कोई मित्र नहीं बनाया है तो आप किसी अन्य कदम पर जारी रखने के लिए अपनी सांस, समय और धैर्य को बर्बाद कर रहे हैं। वो एक स्वनिर्मित करोड़पति है, इसलिए उसे बताएँ कि आपको कॉलेज के माध्यम से विषम नौकरियों में कैसे काम करना था। सावधानी का एक शब्द, यहाँ दिखावा करने का कोई कारण नहीं है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति जिसके पास आईक्यू है, भले ही यह आपको उसके खिलाफ हमला करता हो। एक एक व्यक्ति को मक्खन लगाने के रूप में यह एक बहुत ही आवश्यक कदम है। जब तक आप विज्ञापन को लेकर गतिरोध पर पहुंचेंगे, तब तक वह आपको एक ऐसे दोस्त के रूप में देखेगा जो इस मुद्दे को छोड़कर हर बात पर उससे सहमत है। आपको पता चलेगा कि रॉक के साथ हर चीज पर सहमत होना और केवल उसे एक विषय पर राजी करना ब्रह्मांड के मुद्दे पर अपने दृष्टिकोण को मुद्दे से बदलने की कोशिश करने से निश्चित रूप से आसान है। इसलिए जब आप रात के खाने के बाद क्या हो रहा है इस पर बिल्कुल सहमत नहीं हैं, तो उसे हेरफेर करना आसान हो जाएगा। दो, सुनो, सुनो, सुनो। जैसा कि आप सुनते हैं, आप महसूस कर सकते हैं कि उसकी कुछ आपत्तियां इतनी उथली हैं कि वे वास्तव में आपके रास्ते में नहीं आएंगी। अंत में हेरफेर करने वाले की आपत्तियों को करीब से सुनकर आप उसे बताएं कि आप उसकी भावनाओं की अनदेखी नहीं कर रहे हैं। वो आगे कहते हैं, वैसे भी लोग मेरे बेटे पर विश्वास करेंगे इससे पहले कि वे किसी भद्दे सरकारी अधिकारी पर विश्वास करें। लोगों के उद्देश्यों का पता लगाना अध्याय सात में अधिक विस्तार से बताया गया है। किसी व्यक्ति को अलग कैसे करें और उसके वास्तविक उद्देश्यों और भावनाओं को कैसे प्रकट करें। उद्धरण चिन्ह। रॉक आउट को विस्तार से सुनने के बाद आपको एक या दो प्रमुख आपत्तियों को चुनना चाहिए था जिस पर आपको अपना विचार बदलना होगा। तीन, इससे पहले कि आप उसके तर्क को अपनी ओर मोड़ सकें, आपको अपने हेरफेर करने वाले की भावनाओं से निपटना होगा। जिस तरह से आप अपने विरोधी के अहंकार की मालिश करते हैं, वो उसकी भावनाओं से सहमत होना है, उसके दृष्टिकोण से नहीं, केवल उसकी भावनाओं से। अब मुझे यकीन है कि आपने बहुत से लोगों को अहंकार की मालिश पर पुराने, हाँ, लेकिन वैसे भी लोग मेरे बेटे पर विश्वास करेंगे इससे पहले कि वे किसी पददार सरकारी अधिकारी पर विश्वास करें। आप उसकी मालिश करें, अहंकार धीरे से लगभग सहमत होकर। मैं आपको ऐसा महसूस करने के लिए दोष नहीं देता। मैंने खुद सरकारी लोगों के बारे में ऐसा महसूस किया है। ध्यान रखें कि उसके 135 के खिलाफ आप अपने मामले को खतरे में डाले बिना रॉक की स्थिति के करीब पहुंच जाएंगे। बेहतर होगा आपने अपने आप को एक कोने में चित्रित नहीं किया, लेकिन वो अब आपकी सोच के लिए खुला है, क्योंकि आपने उसके साथ सहमत होकर उसके अहंकार को सहलाया है।
इसके बाद मिस्टर रॉक की भावुकता को लें। ठीक है, मैं निश्चित रूप से अपने बेटे को टीवी पर देखना चाहूँगा। सबसे खराब प्रकार की आपत्तियों को संभालने, व्यक्तिगत अपमान पर अब तक चर्चा नहीं की गई है। यदि आप हार मान लेते हैं अपमान के बदले अपमान करने की हिम्मत, आप अपनी चालाकी को पागल बना देंगे और पूरी चालबाजी को उड़ा देंगे। फिर थोड़ा हँसते हुए कहते हैं, उद्धरण चिन्ह, कई बार विज्ञापन करने वाले लोग मेरे साथ बदतमीजी भी करते हैं। हालाँकि यदि आप देखेंगे तो आपने अपने मामले को कम से कम क्षतिग्रस्त नहीं किया है। चार, समझौते के क्षेत्रों को इंगित करें। आप विवाद के एक अन्य बिंदु पर भी सहमति का एक क्षेत्र पा सकते हैं। श्रीमान रॉक, हम दोनों को आपके बेटे टिम्मी को मास मीडिया में देखने के लिए 138 अच्छा लगेगा। निजी मोटल में एक मुलाकात के लिए स्टेफनी की आपकी योजनाओं पर प्रतिक्रिया के जवाब में सड़क के पार समझौते के इस क्षेत्र को आकर्षित करें। हम दोनों चाहते हैं कि आपके पास वो है जो आप चाहते हैं, और ऐसा कुछ न करें जो आपको पसंद न हो। पाँच, अपना मामला बताने से पहले आपको अपना रास्ता निकालने के लिए उन एक या दो प्रमुख आपत्तियों को चुनना चाहिए जिन्हें दूर करना है। सबसे पहले मिस्टर रॉक की आपत्ति पर विचार करें कि लोग मेरे बेटे पर विश्वास करेंगे इससे पहले कि वे किसी भद्दे सरकारी अधिकारी पर विश्वास करें। मुझे पता है कि आदमी आपके लिए बहुत सारी धातु की इमारतें बेच सकता है और आपको बहुत पैसा कमा सकता है। आप कहते हैं पैसे पर जोर देते हुए यह कहने का अच्छा मनोवैज्ञानिक कारण है। यदि मिस्टर रॉक से विज्ञापन अभियान को अपने तरीके से करने के लिए कहना संभव है, तो अपने मामले को इस तरह बताते हुए करना चाहिए। वास्तव में आपने मिस्टर रॉक से कहा है, हम डॉन विज्ञापन को हमारे तरीके से करने की आवश्यकता नहीं है। जब भी आप अपना मामला बताते हैं तो बात करना बंद करने से पहले यह मुझे आपकी ज़रूरत नहीं है अस्वीकरण जोड़ना याद रखें। जब आपको पता चलता है कि 10 में से 9 रणनीति आपकी परिस्थितियों के अनुकूल नहीं होगी, तो अपना मामला बताते हुए इस पैटर्न का पालन करें। आई चरण तीन में एक बार फिर से जोड़ तोड़ करने वाले की भावनाओं से सहमत हों जो उसने व्यक्त की थी आपके विचारों पर उनकी आपत्ति में।
उदाहरण के लिए, विचार करें कि आप स्टेफनी की प्रमुख आपत्ति को कैसे दूर करेंगे। पहले, आप उसे समझाने की कोशिश करने के बजाय उसकी भावनाओं से सहमत हैं कि उद्यम जोखिम भरा नहीं है। आप जारी रखते हैं, काश यह इतना जोखिम भरा नहीं होता, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपको अपने बॉस से ज़्यादा परेशानी हो। तीसरा, आप उसे एक अच्छा कारण देते हैं कि चीज़ों को अपने तरीके से करना उसके सर्वोत्तम हित में क्यों है। फिर अपना, मुझे आपकी आवश्यकता नहीं है, अस्वीकरण को अपने नॉकआउट झटका के रूप में जोड़ें। लेकिन सुनो, यह सब आप पर निर्भर है। अगर आप इस बिंदु पर किसी व्यक्ति को हेरफेर कर सकते हैं, आप जो कुछ भी बेचते हैं उसके लिए आप शीर्ष डॉलर निकालने में सक्षम होंगे। अपना अस्वीकरण जोड़ें, जो उसे नोटिस करता है कि वो वही है जिसे आपकी आवश्यकता है। दूसरी तरफ़ नहीं। छह स्पष्ट रूप से आपने किसी व्यक्ति के साथ तब तक छेड़छाड़ नहीं की है जब तक कि वो आपके तरीके से काम करने के लिए सहमत नहीं हो जाता है और वास्तव में स्वीकार करता है कि वो गलत था। ध्यान दें कि जिस तरह से आपने उसके अहंकार को शांत करने के लिए हर कदम उठाया है तो यह नहीं होगा। ज़ीरो बीस्टकल बनो तो अब एक कुछ और दे सकता है और एक अभी भी बुरा नहीं लगेगा। यहाँ तक कि आपने अपने बॉस के दस हज़ार डॉलर को पुनः प्राप्त करके अपने बॉस के चेहरे की रेखाओं को एक मुस्कान में बदल दिया है, जो कि नाली से नीचे जाना निश्चित लग रहा था, जैसा कि यह अब खड़ा है। वो ज़ोर देकर कहती है, नरक में कोई रास्ता नहीं है। मैं उस मोटल सड़क के पार एक में जाँच करने जा रही हूँ और अपने बॉस को मुझे देखकर एक मौका ले सकती हूँ। स्पष्ट रूप से आपका समझौता यह होना चाहिए। चूँकि आपका बॉस आपको सड़क के उस पार मोटल में जाते हुए देख सकता है। आइए कोई मौका न लें, चाहे वो अंदर आए या नहीं, क्योंकि आप स्व घोषित जोड़ तोड़ असाधारण है। निश्चित रूप से आप स्टेफनी की प्रमुख आपत्ति में कुछ गलत पाया है, लेकिन स्टेफनी ने इस आपत्ति का उल्लेख नहीं किया है, इसलिए आपको इससे खुले तौर पर और सीधे तौर पर निपटना नहीं चाहिए। लेकिन आप जानते हैं कि इस सांकेतिक आपत्ति से आसानी से निपटने से आप परोक्ष रूप से स्टेफनी की वास्तविक गलतफहमी को दूर कर सकते हैं। दोस्त बनने की कोशिश करें। दो, सुने सुने।
सुने। तीन, चार, समझौते के क्षेत्रों को इंगित करें। पाँच, छह, साथ ही जब आप अपने विचारों पर लोगों की आपत्तियों को सुनते हैं तो वे अक्सर महसूस करते हैं कि वे अपनी स्थिति को सही नहीं ठहरा सकते। बिल्कुल, कई बार जब कोई व्यक्ति आपको नहीं देता है तो वो हाँ नहीं स्थिति में फंस जाता है। जब आपने किसी व्यक्ति में इस हाँ ना की स्थिति को स्वीकार कर लिया है तो आप जानते हैं कि आपके अनाग्यु ने अपना काम किया है। 150 अक्सर किसी व्यक्ति का दिमाग बदलने के लिए बहुत अधिक स्थिर हो सकता है, या आपके नियंत्रण से परे कारक आपको हरा सकते हैं। सर्वोत्तम प्रयास, लेकिन नट्स पर अनार्ग्यू का उपयोग करके आप क्रैक कर सकते हैं। आप अपना रास्ता इतनी बार प्राप्त करेंगे कि अगर आप खुद को नहीं देखते हैं तो यह आपको बेवकूफ़ और अहंकारी बना देगा। इससे भी बुरी बात यह है कि जब प्रोफेसर अपने सोचने के तरीके के बारे में आपको समझाने में विफल रहते हैं तो प्रोफेसर आपको केवल एक एफ देते हैं। लेखकों और प्रोफेसरों के तरीकों के विपरीत तर्क वितर्क को दिलचस्प, दार्शनिक रूप से ध्वनि या नैतिक नहीं होना चाहिए, नहीं तो हेर फेर उसके इच्छा के विरुद्ध कोई जीविका नहीं कमाएगा और वह भूखा रहेगा। मेरा मानना है कि यह अध्याय आपको देता है एक ऐसा उपकरण जो हमेशा आकर्षक नहीं होता, लेकिन यह व्यवहारिक होता है और यह हमेशा भरोसेमंद होता है। और अगर आप अनार्ग्यू के चरणों का पालन करने के लिए आत्मनियंत्रण बना सकते हैं, तो आप जिन लोगों को लेने का फैसला करते हैं, उनमें से अधिकांश से आप जो चाहते हैं उसे प्राप्त करेंगे। वो सोच रही है, मुझे पता है कि मुझे नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं निश्चित रूप से चाहूंगा। वो वास्तव में एक तेज आदमी है, लेकिन मैं नहीं जानता। इस भ्रमित अवस्था में एक सौ तिरपन, एक सौ चौवन सबसे कठिन व्यक्ति को कठपुतली की तरह नियंत्रित किया जा सकता है। सही कुहनी से यदि वह आपत्ति नहीं करती है तो आपने हाँ प्रतिक्रिया मानकर उसके साथ छेड़छाड़ की है। इसके अलावा जब आप फोन करने के लिए उठे तो उसने कोई आपत्ति नहीं की। जाहिर है, जब आप अपने प्रेम जीवन में इस मौन रणनीति का उपयोग करते हैं तो आप अपना मामला बताना छोड़ सकते हैं, क्योंकि यह ज्यादातर समय रुका हुआ लगता है। यदि एक या दो मिनट के मौन दबाव के बाद आपका हेरफेर आपको एक निश्चित नहीं नहीं देता है तो हाँ मान ले और इसे वहां से ले जाएं।
जब भी दूसरा पक्ष आपके मौन दबाव के सामने अनिर्णायक कार्य करता है तो आप जानते हैं कि वो हाना की स्थिति में है। यदि आपकी खदान इन दो स्थितियों को दिखाती है तो आप सुनिश्चित हो सकते हैं कि आपके दबाव के फटने से वह पागल नहीं हो जाएगा। आए, जब आप उससे बात करते हैं तो आपको यह महसूस होना चाहिए कि आपका अनार्ग्यू उसकी आपत्तियों पर काबू पा रहा है। जब आप किसी व्यक्ति में इन दो स्थितियों को देखते हैं तो आप जानते हैं कि वो पहले से ही आपकी ओर झुक रहा है। अब जबकि मैंने आपको बता दिया है कि आपके दबाव के बढ़ने को कैसे समय दिया जाए तो मैं आपको चेतावनी दूँ कि एक नौसिखिए के लिए इसे सही तरीके से करना इतना आसान नहीं है। तो पहली बार जब आप इसे आजमाते हैं तो आप शायद बहुत तेज़ी से दबाव डालेंगे और अपने मैनिपुलेट को डरा देंगे। दो, तीन, जब आप हाँ प्रतिक्रिया मान लेते हैं तो मतलबी व्यवसाय भी वही करेगा जो आप उससे कहेंगे यदि वो मन की अनिर्णीत स्थिति में है। यदि दूसरा व्यक्ति आपको झांसा देने की कोशिश कर रहा है तो वह थोड़ा दबाव अपनी जगह बना लेगा। एक सौ उनसठ। आमतौर पर जब आपका दबाव उसका हाथ होता है तो इसे स्वीकार करते हैं। यदि वो दिखावा कर रहा है कि आप बहुत अधिक पैसे मांग रहे हैं, जबकि आप जानते हैं कि ऐसा नहीं है, तो बल के प्रदर्शन से उसकी वास्तविक भावनाओं को बाहर निकालना चाहिए। इसका उपयोग करने के लिए आप एक ऐसे व्यक्ति से पूछते हैं जो जानता है कि उसे दूसरे लोग देख रहे हैं। एक ऐसा प्रश्न जिसका उत्तर वह नहीं में नहीं दे सकता। मुझे अपने पैसे से ठगा जाना कभी पसंद नहीं आया, इसलिए आप कल्पना कर सकते हैं कि मुझे उस षड्यंत्रकारी मिंस्ट्रेल के गाने में बहुत कम मजा आया। अध्याय चौदह, रणनीति तेरह। यदि अन्य सभी विफल हो जाते हैं तो गंदे रास्ते का प्रयास करें। मैंने हमेशा माना कि यदि एक व्यक्ति ने दूसरे को अपने तरीके से काम करने के लिए मनाने की कोशिश की और असफल रहा तो खेल खत्म हो गया था। हालाँकि जब आप अनुनय के सामान्य चैनलों के माध्यम से विफल हो गए हैं, तब भी एक संभावना है कि आपने शायद कोशिश नहीं की है। व्यक्ति को अप्रत्यक्ष तरीके से हेरफेर करें। उस आदमी ने स्टोर में हार्डी के पास मौजूद एकमात्र ऐसे बेडरूम सुइट को देखा और कहा कि उसे यह विशेष रूप से पसंद नहीं आया। महिला ने संकेत दिया कि उसे फर्नीचर काफी अच्छा लगा, इसलिए हार्डी उसे बेडरूम के सुइट में बेचकर मक्खन लगाने का काम करने चला गया।
उसका दोस्त अभी भी बेडरूम सूट नहीं चाहता था, लेकिन उसने पूछा कि सभी छह टुकड़ों को एक साथ खरीदकर उसे किस तरह की छूट कीमत मिल सकती है। जब आप सामान्य चैनलों के माध्यम से खुद को किसी के साथ कहीं नहीं पाते हैं, तो आप कभी-कभी उस व्यक्ति के माध्यम से अपना मन बदल सकते हैं जो उसके साथ बहुत अधिक प्रभाव डालता है। आप अक्सर अपने हेरफेर करने वाले के सबसे अच्छे दोस्त, प्रेमी, बॉस या पत्नी के सहयोगी के रूप में सूचीबद्ध हो सकते हैं, जबकि उसे प्रति एक में आपके इरादों पर संदेह हो सकता है। वो उस मित्र के इरादों पर सवाल उठाने की संभावना नहीं है जिस पर वो भरोसा करता है। अपने प्रेम जीवन में गंदे तरीके का उपयोग करना। यदि आप किसी को आकर्षित करने और उसमें असफल होने का प्रयास कर रहे हैं, तो यह उचित समय है कि आप पीछे हटें और पाने के लिए थोड़ी मेहनत करें। जब आप सीधे मोर्चे पर चीजों को ठंडा कर रहे होते हैं, तो आप अप्रत्यक्ष रूप से उसके एक दोस्त को आकर्षक बनाकर अपने दिल की धड़कन को पाने की कोशिश कर सकते हैं। जब आप जिस महिला का पीछा कर रहे हैं, वो अपनी महिला मित्रों को आपकी प्रशंसा करते हुए सुनना शुरू कर देती है, तो वो यह तय कर सकती है कि उसका पहला प्रभाव गलत था और यह कि आप पर दूसरी नज़र डालना क्रम में है। इसलिए यदि आपके पास ऐसी महिलाएँ हैं जो कह रही हैं कि आप शानदार हैं, यदि कोई और महिला विफल हो जाती है तो आप जिस महिला के साथ कहीं नहीं पहुँच सकते हैं, वो दूसरी बार देख सकती है। जिस महिला को आप चाहते हैं उसके साथ संबंधों को बैक बर्नर पर रखकर और कुछ समय के लिए उसके दोस्तों को आकर्षक बनाकर आप अपनी इच्छित महिला के साथ साथ उसके दोस्तों के साथ बहुत अच्छी तरह से हवा कर सकते हैं। यदि आप एक महिला हैं, तो आपको यह जानकर खुशी होगी कि पुरुष इस अप्रत्यक्ष हेरफेर के प्रति उतने ही संवेदनशील हैं। और जब से मुझे पता चला कि कृतघ्नता को शुरू करने से पहले कैसे रोका जाए, मेरा एक सौ सड़सठ, एक सौ अड़सठ जीवन आसान हो गया है। लोगों को जो मदद मिलती है वो हमें जन्म से ही समाज हमें सिखाता है कि हमेशा किसी के लिए अच्छा बनकर और उसके लिए बलिदान देकर हम एक ऐसा दोस्त बनाते हैं जो बदले में हमें अच्छी चीजें देगा।
चूँकि उसके पास कोई पैसा नहीं था, इसलिए मैंने उसे अपनी पहली पूंजी उधार दी और उसे अपने अपार्टमेंट से अपना नवोदित व्यवसाय चलाने दिया। और इसी तरह एक व्यक्ति का आप पर जितना कम कर्ज होगा, आप उससे उतनी ही कम कृतज्ञता प्राप्त करेंगे। और हर बार जब वो आपको देखता है तो उसे याद दिलाया जाता है कि उसका क्या बकाया है, जो केवल उसे बड़ा और बड़ा बनाता है। यदि आप एक साथ कृतघ्न व्यवहार से बचना चाहते हैं तो किसी व्यक्ति पर कोई बड़ा उपकार न करें। जब आप अपनी कृतघ्नता को कम करने का प्रयास करते हैं तो अंगूठे के इस नियम को ध्यान में रखें। लगभग हर कोई एक छोटे से ऋण को स्वीकार करने में प्रसन्न होता है। ला रोशेफॉकॉल्ड, फ्रांसीसी दार्शनिक, कैसे आंतरायिक सुदृढ़ीकरण सूत्र में सुधार करता है। कृतघ्नता को सीमित करने के लिए मेरे सूत्र को पढ़ने के बाद मुझे यकीन है कि आपने महसूस किया है कि यह विधि उत्तर का केवल आधा है। उदाहरण के लिए, यदि आप अपनी हमेशा टूटी हुई महिला मित्र को वेतन दिवस तक भोजन के लिए पाँच डॉलर उधार देने की योजना बनाते हैं तो वो आपको केवल एक छोटा सा कर्ज देगी। यह जानकर उसकी कृतघ्नता का मुकाबला करने की कोशिश करने का कोई कारण नहीं है, क्योंकि वह आप पर एक फिन के कारण ज़्यादा नाराज़गी नहीं कर सकती है। लेकिन अगर आप अपनी नीर do well खरीदने की योजना बना रहे हैं तो डॉलर एक सौ बहत्तर पुरानी कार क्योंकि वो आपका नंबर है, एक प्यार, और उसे किसी तरह काम करना होगा। अब आप आग से खेल रहे हैं। उदाहरण के लिए, कॉलेज में आपका संभावित कृतघ्न प्लेबॉय बेटा आपकी वित्तीय सहायता को हल्के में नहीं ले सकता है यदि आप समय समय पर उसके सुदृढ़ीकरण को वापस लेते हैं। मानव स्वभाव क्या है? भविष्य में वो और अधिक होगा आभारी है यदि आप उसकी अधिकांश शिक्षा के लिए भुगतान करते हैं। यदि आप इसके लिए भुगतान करते हैं तो वो होगा। इसी तरह, इससे पहले कि आप अपनी महिला मित्र को 1500 डॉलर की कार खरीदें, उससे आग्रह करें कि वह कुल में से कम से कम 500 डॉलर लेकर आए, भले ही उसे ऋण लेना पड़े या how to squelch ingratitude. एक सौ तिहत्तर अपने स्टीरियो को बेचें। वो इस बात की सराहना करेगी कि आपने उस 1000 डॉलर के लिए कितना काम किया है जो आपने उसे हर बार उसके 500 डॉलर ऋण पर भुगतान करने पर दिया था, या उस खाली जगह को देखता है जहां उसका स्टीरियो एक बार बैठा था।
आपके सुदृढ़ीकरण के एक हिस्से को वापस लेने से वो आपको हल्के में नहीं लेगी और आपने शायद आने वाले महीनों के लिए उसकी कृतज्ञता प्राप्त कर ली है। वह आप पर कोई कर्ज नहीं है, इसलिए चुकौती का कोई डर नहीं है, जो उसके अंदर नाराज़गी पैदा कर सकता है। जब मैं कहता हूँ, ऋण पर समय से पहले अपने सुदृढ़ीकरण को वापस ले लें, मेरा मतलब है कि आपको पैसे उधार देने से पहले संपार्श्विक प्राप्त करना चाहिए। यदि आप रुचि रखते हैं तो मैंने पहले ही अध्याय आई एक्स में इस विषय पर मेरे दृष्टिकोण के कारणों को विस्तृत कर दिया है। वित्तीय लेन देन में होने से कैसे बचें? वे महसूस कर सकते हैं कि एक व्यक्ति उन चोर, कलाकारों और अन्य जोड़ तोड़ करने वालों से सामान्यीकरण नहीं कर सकता, जिनके बीच मैं रहता था, क्योंकि चोर कलाकार सामान्य लोग नहीं होते हैं। इस तथ्य के कारण उन्होंने मुझे एक वर्ष में कई लोगों की तुलना में अधिक कृतघ्नता दिखाई। अपने आसपास देखें और आप देखेंगे कि कैसे उन महिलाओं का अपमान किया जाता है जो मेडिकल स्कूल के माध्यम से अपने पति को रखने के लिए बलिदान करती हैं। केवल पति के एमडी बनने के बाद ही छोड़ दिया जाता है माता पिता को। अपने बच्चों द्वारा लगातार फटकार लगाई जाती है माँ और पिताजी के बलिदान के बाद उन्हें कॉलेज के माध्यम से रखो। आखिरकार कृतघ्न व्यवहार के शुरू होने से पहले उसका मुकाबला करना सीखना आपको जीवन के सबसे सुन्न करने वाले नुकसानों में से एक को चकमा देने में मदद करता है। मार्क ट्वेन, अध्याय 16। अपने स्वार्थ के लिए लोगों का उपयोग करने से आपको क्या मिलता है? जैसा कि मैंने देखा, आप इस पुस्तक द्वारा दिए गए ज्ञान का तीन तरीकों से उपयोग कर सकते हैं। आई अन्य लोगों को आपके साथ छेड़छाड़ करने से रोकने के लिए। दो से उचित और निस्वार्थ तरीके से लोगों से आप जो चाहते हैं उसमें हेरफेर करना। या तीन अन्य लोगों को बेरहमी से हेरफेर करना, उनकी भावनाओं या सर्वोत्तम हितों के लिए बहुत कम सम्मान दिखाना। संक्षेप में, जो आप प्राप्त कर सकते हैं उसके लिए व्यक्तियों का उपयोग करना उनमें से। हालाँकि मैं यह जानने के लिए पर्याप्त यथार्थवादी हूँ कि मेरे कई पाठक कार्रवाई के तीसरे पाठ्यक्रम का पालन करने की योजना बना रहे हैं।
जोड़ तोड़ रणनीति का दुरुपयोग करने के लिए वे आपको अन्य लोगों पर एक भयानक नियंत्रण देने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली हैं, जिसका आप किसी भी तरह से उपयोग कर सकते हैं। मुझे पता है कि यह बहुत से लोगों के विचार के विपरीत चलता है, इसलिए मैं समझाता हूँ कि मैं ऐसा क्यों कहता हूँ। हार्डी से लेकर उस आदमी तक जिसने मुझे मेरे अपार्टमेंट से बाहर निकाल दिया, कैलिफ़ोर्निया के आदमी तक जितने क्रूर जोड़ तोड़ करने वालों के बारे में मुझे पता चला। दुनिया में किसी का भी सच्चा दोस्त नहीं है। चुनिंदा लोगों का उपयोग करना। जब आप इन कैन कलाकारों के दुखी जीवन को देखते हैं तो आप अपने आप से कह सकते हैं, लेकिन मैं होशियार हो जाऊँगा। मैं कुछ लोगों का उपयोग करूँगा, लेकिन मैं उन दोस्तों के लिए अच्छा रहूँगा जिन्हें मैं अपने साथ रखना चाहता हूँ। उदाहरण के लिए, मैंने उन्हें यह कहते सुना है, मैं कभी किसी दोस्त को धोखा नहीं दूँगा, और मैं उन लोगों के लिए अच्छा हूँ जो मुझे बीटीटी करने के लिए अच्छे हैं। उद्धरण चिन्ह। इसी तरह केवल एक व्यक्ति के साथ स्वार्थी व्यवहार करने और फिर छोड़ने की कोशिश करना उस चील की तरह है जो मछली को छीनने और उड़ जाने की कोशिश कर रहा है। परिणामस्वरूप आप इस देश के नंबर एक दुख, अकेलेपन का स्वयंभू शिकार बनकर खुद को दुखी करते हैं।